spiritual बात पर चलने वालों के लिए क्या कोई एक सीधा रास्ता है कुछ नियम है कि इन नियमों को माने इस रास्ते पर चले ऐसे ऐसे पढ़ाव आएंगे उन्हें पार करें और फिर आप वहां पहुंच जाएंगे जहां आप पहुंचना चाहते हैं जो आपका end goal है या फिर एक जीवित गुरू के बिना इस रास्ते पर चलना और पढ़ावों को पार करना ये संभव नहीं है निन्या नवे प्रतिसत लोगों के लिए किसी गुरू का सहयोग मार्क दर्शिन जरूरी है क्योंकि हम सामानने बुद्धी के लोग हैं लेकिन एक प्रतिसत अपवाद हो सकत अपने आप पाया लेकिन ये अपवाद हैं इनको हम नहीं बना सकते ये बहुत भटके बहुत तड़फे बहुत परेशानियों से गुजरे तब वहां पहुंच पाए भटक भटक कर लेकिन सौभविक रूप से ऐसे व्यक्ति के हिर्दय में करूना उत्पन होती है और वो पढ़े तो दूसरों के लिए मार्ग दर्शन देता है करूना वश तो उनकी बात का सहयोग लेकर हम आसानी से अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं तो आपने जो सवाल पूछा है उसके दोनों उत्तर लागू होते हैं बड़ी मात्रा में लोगों को गुरू की जरूरत है लेकिन यदा कदा कुछ अत्यांत विवेक पूर्ण लोग होते हैं वो अपने बलबूते भी पहुंच सकते हैं आगर सुरुआत में कभी न कभी कोई तो पहुंचा होगा अपने अपने अप ठीक है जब पर चलते हैं तो एक बाट कर लाता है कि सही गुरू की पहचान कैसे हो कई लोग कहते हैं कि जब सही वक्त आएगा तो सही गुरू आपके सामने प्रगट हो जाएंगे या पर आपको ही मेहनत करनी पड़ेगी उन्हें ढूंडने के लिए दोनों बातों में थोड़ी-थोड़ी सचाई है हमें अपनी मेहनत करनी पड़ेगी ढूंडने की और हम क्या उपाय अपना सकते हैं हम जाएं अलग-अलग गुरू के पास जाएं वो जो कह रहे हैं उसको करके देखें बी एक्सपरिमेंटल लाइक साइंटिस्ट है ने एक जैसे हम विज्ञान की प्रियोक साला में कुछ प्रियोक करते हैं हम करके देखते हैं और तब जो हाइपोथीसिस या सिद्धान्त हमने सुना था पढ़ा था जब उसका परिणाम आ जाता है तो फिर साबित हो जाता है कि ये बात सही है प्रमान मिल जाता है गुरू का कैसे प्रमान पता लगाएंगे कि वो सही कह रहा है कि नहीं वो जो कह रहा है उस मार्क पर आप चलिए अगर वह मंजिल आपके निकटाती है इसका मतलब वो ठीक कह रहा है फिर और चले चलिए और अगर आपको लगता है कि उसके बताए मार्क पर चलने से आप अपनी मंजल से पास नहीं हो रहे हैं, तो छोड़ दीजिए, दूसरा प्रमान, एक intuition power हमारे हिर्दे में है, तो बहुत जादा हमें बुद्धी का हिसाब किताब नहीं लगाना चाहिए, तरक वितरक में नहीं पढ़ना चाहिए, कि कौन गुरू क्या कह रहा है, हम उनके निकट सानिद में जीएं, और एहसास करें, क्या कोई heart to heart communication, हिर्दे से हिर्दे की बात बन रही है, जैसे कोई व्यक्ति, युवक्त हो गया, एक लड़की युवती हो गई, बहुत लोगों के वे संपर्क में आए, फिर अचानक किसी से मु कैसी होती है, असली प्रेम का कि क्या पहचान, असली प्रेमी क्या होता है, कैसी कोई पहचान नहीं होती, वो तो हम संपर्क में आएंगे, और हम पाएंगे, अचानक जब प्रेम हुआ तो हो गया, और जब तक नहीं हुआ, तो नहीं हुआ, इसमें कुछ कर नहीं सकते, तो जिसको हम शिश्य गुरू का संबंद कहते हैं, स्रद्धा, वो प्रेम का और बड़ा रूप है, विराट रूप प्रेम का, तो वो भी जब होता है, तो होता है, नहीं होगा तो नहीं होगा, हम जान बूच कर उसको नहीं कर सकते, तो असली बात है स्रद्धा, तरक वितरक नह अगर आपके दिल को कुछ छू जाता है और स्रद्धा उमण जाती है तो आप सवभागिशाली है अब वहीं चलिए रुकिए और अगर ऐसा नहीं होता है कृपा करके वहां से आगे बढ़िए इसका यह मतलब भी नहीं कि गुरू गलत है हम उसके बारे मिनेर्ड नहीं ले र इसका यह मतलब नहीं कि दूसरे जूते गलत है वो भी किसी को पसंद आएंगे वो भी किसी के नापके होंगे तो बजाए हम यह निर्णा करने के कि यह गुरू सही है यह गलत है ऐसा नहीं हम यह कहें हमारी मैचिं कहां बैठी हमको कहां जमा जो चीज हमारे काम की है हम उस जो कहा कि ठीक वक्त आने पर ही वो हो पाएगा, यह वाली बात भी बिल्कुल सच है, केवल हमारे करने से यह नहीं होगा, एक समय आएगा, हम पाएंगे अचानक कुछ हो गया, और तब हमें इस बात का एहसास होगा, कि यह भी गुरुदेओ की कृपा है, तो हमारी खोज ने और सद्धा उमगेगी, तब आप भली भांती जानेंगे कि वाह, क्या बात है, यह हमारे वश के बाहर था, यह परमात्मा की कृपा है, यह गुरु की करुणा है, तो दोनों बाते हैं सचे हैं. पर चलने वाले यह कैसे जाने कि उनकी मेंटल ग्रोथ हो रही है, स्पिरिच्वल ग्रोथ हो रही है, वो बिल्कुल ठीक रास्ते पर हैं और आगे बढ़ रहे हैं, इसे चेक करने का तरीका क्या है? जैसे बुखार नापने का धर्मामीटर होता है न, ऐसा ही स्पिरिच्वल रास्ते पर चलेंगे, तो हमारा जो बुखार है, वो कम होता जाएगा, चित्की चंचलता कम होगी, अशान्ती और बेजैनी कम होगी, निराशावादी द्रष्टी को नकारात्मक रवईय हमारा द घटनी थी, लेकिन हमारा नजरिय बदल जाएगा, हम उसको बहुत पॉजिटिवली देख पाएगे, और हर चीज हमको खुशी और शान्ती प्रतान करेगी, हमारे भीतर से शिकायत भाओ, वो जो कम्प्लेनिंग नेचर है, वो खतम हो जाएगा, हम दोशार ओपन करना हमारी दृष्टी परकेंद्रित मा होकर स्वाकेंद्रित हो जाएगी, हमारे जीवन में शान्ती बढ़ेगी, प्रीती बढ़ेगी, हमको एक आंत्रिक मुक्ती का एहसास होगा, एक फ्रीडम भीतर से लगेगी, जैसे बंदनों से हम छूट गए, हमारी कामनाएं, वासनाए मैं तो कंच्छाएं करम से कम और कम और कम, वो जो बुखार चढ़ा था ना हमको, दीरे-दीरे एंबिशन का वो कम होने लगेगा, और हम पाएंगे, हम अकारण प्रसंद है, फिलिंग हैपी फार नो रीजन, इसी का नाम आनन्द है, इसके पहले हम जो खुशी या मगन है, एक अकारण प्रसंद ता 24 गंटे चाई हुई है, इसका नाम है आनन्द, without any cause, कोई वजह इसकी नहीं है, एक मस्ती चागई, तो ये एक उधारण से समझ लीजिए, एक व्यक्ति को हमने कहा कि आप जिस रास्ते पर जा रहे हैं, वहाँ आगे नदी आएगी, मगल म एक बहुत अच्छा बगीचा है, वहाँ फूल खिले हैं, पंची वहाँ पर हैं, वो पूछे का क्या प्रमाण होगा कि मैं नदी की तरफ जा रहा हूं या बटक गया हूं, हम उससे कहेंगे कि जैसे जैसे आप नदी की तरफ जाएंगे, वो सकता है हवाहों में शीतलता का एहसास होने लगे, नदी की तरफ से ठंडी हवाय आ रही होगी, खुश्बू आने लगेगी, बगीचे में वहाँ बहुत फूल खिले हैं, वो सकता हाधा किलोमीटर दूर से भी कोयल की आवास सुनाई पढ़ने लगे, तो आप समझ जाना कि आप ठिक दिशा में जा रहे ह तो ऐसे ही अध्यात्मारगी के लिए प्रमान है, शान्ती, प्रीती, मुक्ती, त्रप्ती का एहसास, ये बढ़ने लगेगा, शिकायत भाव, घटने लगेगा, धन्यवात का भाव, ग्रेटिट्यूट बढ़ने लगेगा, पूरे जीवन के प्रतिवय धन्यवात से, अहो भाव से भरा होगा, इसका मतलब बिलकुल ठीक दिशा में जा रहा है, इसी दिशा में आगे बढ़ता चले,